करना चाहूंगा 1991 में कारगेल और काकसर्क शेत्र में जो बड़ा भारी जड़ाप हुई थी इंट्रूशन हुई थी जिसको बिल्कुल दबा दिया गया था उस वक्त की सरकार ने क्योंकि बहुत सारी एहम जो हमारी जमीन थी 1987 में वहाँ पे दुश्मन दिरे दिरे इंट्रूड करके आगे बढ़ता आ रहा था और उसने चुपके से बहुत एहम हमारी जो जगा एक शेत्र है वहां कारगिल में जो की रोड से सबसे नजदीक है शिरनगर ले हाईवे के उस पे कबजा कर लिया था दुश्मन ने सारी हाइट्स पकट रखी थी हमारी जो पहली पल्टन गई फिप्टीन पंजाब वो बिल्कुल उनके ठीक मार के नीचे थी दिन में तो हरकत करने का कोई सवाल नहीं था खाना भंकरों में बनता था यहां तक की लोगों को लैटरींग भी वहां डबों में करनी पड़ती थी और भार फेकनी पड़ती थी क्योंकि दुश्मन सिर्के उपर बैठा था चौबिस घंटे फायर होता था बहुत नुक्सान हुआ वहां पे पजजाब पल्टन का फिर उसके बार भार पल्टन आई उनका भी काफी नुक्सान हुआ फिर हमारी पल्टन को वहां लाके दो साल पका हमको बोला कि हम टिक के रहेंगे वहां पे और हमने वहां पे जवाबी कारवाई शुरू की थी पाकिस्तान की मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं कि वहां हमारा एक बीसेफ का बिटैलियन कमंडर में उस पोस्ट पे गया तो मैंने देखा कि पोस्ट तहस नहस हो चुका था बहुत जबरतस फायर आया था तकरीमन सारे बंकर तूटे हुए थे और सारे के सारे बिचारे पी एसेफ की जवान वो रिवरस लोग पे आयुए थे आगे की पोस्ट में केव एक बंकर रह गया था जिसमें हमारे एर डिफेंस का एक हमलदार राजे सिंग होता था बिचारा वो वहां था तो उसने बोला साब मैं आप से अकेले में बात करना चाहता हूं मैंने क्या हुआ तो बोले की साब हमारी यहां बहुत बेस्ती हुई यह पाकिस्तान एक बड़ तो उसके बाद इतने घबरा गए बिचारे वो बीएसेफ के लड़के जो वहां थे इतने भेंकर फायर से कि वो सबके सब रिवर्स लोप पे जाके रहे गए केवल रहे आगे तो हमलदार राजे सिंग और उसने बोला साब कि वो जो थे उन्होंने फिर पाकिस्तानियों न हमको अच्छी करा मार लगाके जहां अपनी नाथ चहाने के लिए वो अपने अपने बंकरों पे निकलाए और उन्होंने छट पे आके भंगडा किया कि अगर मां का दूद पिया तो मार लो और लोग इतने घबरा गए थे यहां पे कि किसी ने फायर नहीं किया उन्हें इसको बिल्कुल दवा दिया दफना दिया कार्पेट के नीचे और रिजल्ट यह हुआ कि जब दूसरी बार वहाँ